Hello friends, how are you? I hope you all are good. दोस्तों, जो भी लोग, जितने भी स्टूडेंट्स इस टफ टाइम में एग्जाम्स के लिए जा रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, they are the real warriors. Really you are using your time at your best level. दोस्तों, मैं आपके सामने आया हूं रिवीजन प्लान लेके कि किस तरह से आपको indirect tax, जो पेपर नंबर एट होगा, लास्ट पेपर जिस दिन का आप तहे दिल से इंतजार कर रहे हो, वो पेपर को हमको किस तरह से रिवाइज करना है, वो वन एंड हाफ डे को कैसे मैक्सिमम हमें यूटिलाइज करना है एंड किस सीक्वेंस में हमें चैप्टर्स को रिवाइज करना है, वो मैं आपके सामने लेके आया हूं। बहुत ज्यादा आपका वक्त नहीं लूंगा क्योंकि मुझे पता है इस टाइम एक एक मिनट आपका बहुत कीमती है। पर बच्चों, don't you know don't be ever negative, stay positive और बहुत बहुत दम लगा के जिस तरह से आप एग्जाम देने की हिम्मत दिखा रहे हो उसी तरह से आपको दम लगा के पढ़ाई करना है। बस ये indirect tax का पेपर आपका हुआ, फिर आप आजाद पंछी और जो सपने आप अभी सोच रहे हो वो सब पूरे करेंगे हम एग्जाम खत्म होते ही। आइए दोस्तों, सबसे पहली बात मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा। दोस्तों देखिए, भगवान ने सबको बहुत कुछ दिया, पर हाँ, भगवान ने हम सबको एक जैसा नहीं बनाया है। किसी को मोटा बनाया है, किसी को पतला बनाया है, किसी को काला बनाया है, किसी को गोरा बनाया, किसी को हाइट ज्यादा दी, किसी को कम दी है। पर दोस्तों, भगवान ने सबको एक चीज बराबर दी है, वो है वक्त, time. 24 hours in a day, 365 days in a year. दोस्तों, ये वक्त जो भगवान ने सबको इक्वल दिया है, इस वक्त को हम कैसे यूज करते हैं, it makes a difference. So it is the time to utilize the time at the maximum possible. बच्चों, आपको इस टाइम को बेस्ट वे में यूटिलाइज करना है। एंड यस, ये ध्यान रखना, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक तोड़ेंगे नहीं। आइए बच्चों, हम बात करते हैं किस तरह से हमें indirect tax को रिवाइज करना है। मैंने इनको चैप्टर वाइज सीक्वेंस में डिवाइड किया है। दोस्तों, ये जो स्लाइड है, ये जो आपको पीपीटी दिख रहा है, ये मैं शेयर कर दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी, प्लस अपना जो वेबसाइट है ymconcept.com, वहां पे भी जो डाउनलोड्स वाला सेक्शन है वहां मैं डाल दूंगा, आप वहां से भी ले सकते हो। सो that, या फिर आप इसके स्क्रीनशॉट खींच लीजिएगा कि कौन से चैप्टर को कितना मिनट्स आपको देना। मैंने एक एक चैप्टर वाइज डिफाइन किया है कि कैसे आपको रिवाइज करना है। आइए बच्चों, सबसे पहली बात हम करते हैं, जब आप फोर्थ ऑफ दिसंबर 2020 को डायरेक्ट टैक्स का पेपर देके आएंगे, दोस्तों डायरेक्ट टैक्स एक बहुत बड़ा, बहुत हैवी पेपर होता है, तो आपको डेफिनेट सी बात है आपके माइंड को शांत रखना पड़ेगा। डीटी के पेपर के बाद डीटी के पेपर में क्या हुआ, पेपर कैसा हुआ, पेपर लेंदी आया या कैसा भी आया, आपको उसके बारे में नहीं सोचना है। और वो ही दिन आपको indirect tax जल्दी से जल्दी पढ़ने बैठना है, जितना जल्दी हो पाए। और आप, आप चाहे तो शुरुआत कर, कर सकते हो Revision Lectures के साथ। जी हाँ, वही Revision Lectures जिन्होंने माहौल बनाया था आपके रिवीजन के टाइम पे, उन Revision Lectures से आप शुरुआत करिएगा, सो that आपकी स्पीड बन जाएगी और पिछले पेपर में क्या हुआ उसको आप भूल के आपका माइंडसेट जो है पूरा फोकस साथ लगा पाएंगे indirect tax के लिए। दोस्तों आइए सबसे पहले आपको शुरुआत जब करनी है फोर्थ दिसंबर को ही ध्यान रखना, दिस डे फोर्थ दिसंबर जो आप रिवाइज करोगे this will make a difference. चार दिसंबर को जितना आप कवर कर लेंगे this will make a difference, really speaking. Sir ध्यान दीजिए, यहां पे मैंने आपको चैप्टर नंबर वाइज चैप्टर का नाम लिखा है, फिर लिखा है टाइम रिक्वायर्ड फॉर रिवीजन, ये है एस्टिमेटेड टाइम, ये जनरल टाइम बता रहा हूं, it depends on person to person, थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो सकता है पर बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं आना चाहिए। क्लियर? आपके चैप्टर सारे आपको कवर करने हैं, we can't opt for you know कुछ पोर्शन पढ़ लिया कुछ चॉइस पे छोड़ दिया, ऐसा नहीं, हम हर एक चीज कवर करेंगे। और लास्ट कॉलम में मैंने दिया है रिवीजन लेक्चर ऑन यूट्यूब, वो कितने मिनट का है। बच्चों सबसे पहले आप जब चार दिसंबर को डायरेक्ट टैक्स का पेपर देके आएंगे, रिलैक्स होइए, कुछ खाइए, दस पंद्रह मिनट आराम करिए और फिर फुल ऑफ एनर्जी के साथ, माहौल के साथ आप शुरुआत कर दीजिए। ये सबसे पहला पोर्शन जो मैंने आपको chapter number one, two, three, four, six and eight जो दिए, ये आपका टारगेट होना चाहिए। फोर्थ दिसंबर को मेरे को सोने से पहले ये सब कंप्लीट करना है और रात को लगभग लगभग एक बजे तक ये सब कंप्लीट हो जाना चाहिए। क्लियर? तो सर ध्यान दीजिए, मैंने हर चैप्टर का आपको ड्यूरेशन भी दिया है। जो इंट्रोडक्शन चैप्टर है gst का, जिसमें ये दिया हुआ है कि इंट्रा स्टेट सप्लाई पे कौन सा टैक्स लगता है, इंटर स्टेट पे कब टैक्स लगता है, कैसे लगता है, एंड उसको कैसे आईटीसी को यूटिलाइज करते हैं हम, एंड कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी कि आर्टिकल कौन सा ऑथराइज करता है gst के लिए, ये सब कुछ जो क्वेश्चनर में एमसीक्यू दिए मैंने उसके रिगार्डिंग। क्लियर? पंद्रह मिनट में हो जाएगा पूरा ये। Then levy of GST, very important chapter, concept of supply, mix supply, composite supply, schedule one two three, it will take around one hour thirty minute. देखिए मैंने साथ में आपको दिया है फोर्टी फाइव मिनट्स। देखिए ध्यान से, फोर्टी फाइव मिनट्स का रिवीजन लेक्चर जो यूट्यूब पे मैंने अपलोड किया है वो फोर्टी फाइव मिनट में पूरा चैप्टर कवर करता है, पर मैंने कुछ टाइम आपको एक्स्ट्रा दिया है सो that आप, आप क्या करिएगा बेटा, चैप्टर वाइज जो अपना रिवीजन लेक्चर है उसको सुनते रहिएगा और साथ में बुक ओपन रखिएगा। क्लियर? अगर आपको जब आप लेक्चर सुन रहे हो रिवीजन लेक्चर, साथ में आपको बुक में कुछ रेफर करना है तो बुक में रेफर भी करते गए। अगर बीच में आपको पॉज करना, लेक्चर को पॉज किया, कुछ पढ़ना है बुक में से देख लिया, तो टोटल वन आवर थर्टी मिनट में अराउंड आपका चैप्टर नंबर टू खत्म हो जाएगा। Then time of supply chapter number three, forty minutes it will take around, maximum forty minute. बेटा बहुत बड़ा चैप्टर नहीं, छोटा चैप्टर ही है, पर हाँ ध्यान रखिएगा इन सब टॉपिक को जब रिवाइज करते हो इफेक्टिव रिवीजन होना चाहिए आपका। Then value of supply it will take around fifty minutes. Value of supply including, मैं बात कर रहा हूँ क्वेश्चनर के जो बड़े बड़े क्वेश्चंस मैंने आपको दे रखे वो भी एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। मैंने आपको बताया था।
कि आपको <clears throat> जब भी आप टॉपिक को रिवाइज करते हो तो हर चैप्टर में जहां आपको बड़े क्वेश्चन या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे होंगे वो आपने स्टार मार्क किया होगा Last Day Revision के लिए, तो वो सब क्वेश्चन भी साथ साथ आपको करने हैं, जिसमें आईसीआई के क्वेश्चंस भी आ गए अपने बुक के अंदर, आरटीपी एमटीपीज भी आ गई अपने बुक के अंदर, वो सब भी आपको चैप्टर वाइज रिवाइज करना है। Clear? Then composition scheme, it's of it will take around 50 minutes. पर देखो बेटा ये 50 मिनट का चैप्टर नहीं है, चैप्टर तो छोटा है, पर मैंने क्वेश्चनर में एक बड़ा ही सुंदर बहुत बड़ा एक क्वेश्चन दिया जो आरटीपी का क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन को जिसमें कैलकुलेशन दे रखी कंपोजिशन स्कीम से अगर ऑप्ट आउट हो जाते हो आप, आपका टर्नओवर लिमिट क्रॉस हो जाएगा तो साहब आईटीसी कितना मिलेगा, आपने उसके बाद इनपुट्स वगैरह परचेज किया, कैपिटल गुड्स परचेज किए, स्टॉक का क्रेडिट कितना मिलेगा, वो सब कुछ जो बड़ा एक क्वेश्चन दे रखा आपको याद आया होगा, वो भी क्वेश्चन कवर करना है, ध्यान रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो। ये कंपोजिशन लेवी, ये सब कुछ कवर करते हुए 50 मिनट में आपका पूरा हो जाएगा आराम से। ये सब जो मैंने कैलकुलेशन लगाई कितना टाइम आपको लगेगा, ये बहुत सोच समझ के तीन चार बार इसको मैंने समझा है, सोचा है, रिवाइज करा है और हर एक चीज को मैंने कैलकुलेट करके इसको समअप किया कि कितने टोटल नंबर ऑफ आवर्स आपके पास होंगे इस वन एंड हाफ डे में और कैसे आप कवर करेंगे, उस अकॉर्डिंग ही मैंने आपको दिया है। ओके, सो प्लीज प्लीज इसको फॉलो करने की कोशिश करिएगा पूरी। देन आईजीएसटी एक्ट जो place of supply and other related provisions है, it will take around one hour fifteen minutes. ये रिवीजन लेक्चर 37 मिनट कवर करता है ये। क्लियर? यूट्यूब पे जो रिवीजन लेक्चर है वो 37 मिनट में पूरा हो जाता है, पर one hour fifteen minutes it will take और इंक्लूडिंग ऑल सर्कुलर्स वगैरह। तो ये जो मैंने आपको चैप्टर नंबर 1 से लेकर 1 2 3 4 6 7, इसमें देखिए चैप्टर नंबर 5 नहीं है, चैप्टर नंबर 7 नहीं है, वो नेक्स्ट स्टेप में हम कवर करेंगे। ये आपका टारगेट हो गया डे फर्स्ट जो फोर्थ ऑफ दिसंबर होगा डायरेक्ट टैक्स का पेपर देने के बाद। Okay, this total will take around 5 hour 20 minutes, आप लगभग मान लीजिए 5.5 घंटे पर। हाँ, ये दिन 4 दिसंबर is the changing time, you know, यहां पे जिसने ये कवर कर लिया वो तोड़ देगा एग्जाम को, ध्यान रखना। आइए बच्चों, देन जब आप नेक्स्ट डे उठेंगे मॉर्निंग में, कोशिश करिएगा जल्दी उठने की, जितना जल्दी हो पाए, क्योंकि लास्ट एग्जाम है, जितना एनर्जी दे दी मजा आ जाएगा सर। देन सबसे पहले उठते ही भगवान के दर्शन करिएगा। हमारे indirect tax के भगवान कौन है? Input tax credit ITC. Sir it will take around 3 hours, पर हाँ नॉट मोर देन 3 आवर्स। बच्चों ध्यान रखिएगा, इसमें रूल नंबर 43 में अमेंडमेंट था कैपिटल गुड्स के रिगार्डिंग, इसका क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, आई डोंट नो क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा पता नहीं, पर अमेंडमेंट बड़ा सुंदर था, बड़ा अच्छा अमेंडमेंट था, इसलिए उस पर ध्यान जरूर दीजिएगा आप लोग। देन आईटीसी में एक और जो प्रोविजनल बेस पर आप क्रेडिट ले सकते हो मैक्सिमम, क्लियर, 10% तक का मैक्सिमम क्रेडिट आप ले सकते हो, वो भी प्रोविजनल बेस पर, जब तक आपके पास टैक्स इन्वेस्ट नहीं है फिर भी आप प्रोविजनल क्रेडिट ले सकते हो, वो भी अमेंडमेंट था, वो भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ओके, देन सर्कुलर वगैरह दे रखे, ये सब कुछ आपको कवर करना है। Block credit is again very important topic in the ITC chapter. Okay, clear, क्योंकि ब्लॉक क्रेडिट के रिगार्डिंग क्वेश्चन कहीं ना कहीं किसी दूसरे क्वेश्चन में कहीं ना कहीं एक पॉइंट आ जाता है उसका। ओके बच्चा, then RCM reverse charge mechanism section number 93, section number 94 and electronic commerce operator covered under section number 9 subsection 5, याद है ओला उबर वगैरह। It will take around 40 minutes. Then mega exemption list, सरकार sir chapter number 9 exemption under GST services की जो एग्जेम्पशन दे रखे हैं, बहुत बड़ा चैप्टर है बेटा ये, पर यस रिवीजन लेक्चर में हर एक पॉइंट कवर है, पूरा ढंग से कवर किया है, डिटेल में कवर किया है। वन आवर थर्टी फोर मिनट में पूरा रिवीजन लेक्चर कवर हो जाएगा। मैं मानता हूं कुछ पॉइंट अगर आपको रेफर करना हो बीच में तो इसलिए मैंने आपको टू आवर्स का टाइम यहाँ पे एक्सपेक्ट किया है कि इसमें आप पूरा चैप्टर नंबर नाइन कवर कर लेंगे। ध्यान रखना ये बड़ा चैप्टर है, बहुत सारे बच्चे ये चैप्टर को ध्यान से नहीं देखते, एग्जाम टाइम में रिवीजन करने का टाइम नहीं मिलता। बहुत सारे स्टूडेंट से सोचते हैं कि इतना बड़ा चैप्टर है कैसे होगा, छोड़ देते हैं। पर बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इसका रेफरेंस कई सारे क्वेश्चंस में आएगा। क्लियर? जो आपका एग्जाम्स का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो 70 मार्क का पेपर होगा उसका फर्स्ट क्वेश्चन जो होता है 14 मार्क्स का, उसमें भी एक दो पॉइंट मेगा एग्जामिनेशन में से आ जाते हैं। प्लस अगर कभी मान लो टीडीएस का टॉपिक आ गया, क्लियर सर किन किन केस में टीडीएस करता है gst वाला, तो वहां पे एग्जाम सप्लाईज पे टीडीएस नहीं करता है, तो वहां पे भी सर कौन कौन से सर्विसेज एग्जाम्प्ट है वो काम आ जाते हैं क्वेश्चंस के अंदर। ओके, देन कंप्यूटेशन का कोई बड़ा क्वेश्चन आ गया उसमें भी एग्जाम्पशंस काम आते हैं। तो रिवीजन लेक्चर इसका बहुत हेल्प करेगा इस चैप्टर के लिए। वन आवर थर्टी फोर मिनट का रिवीजन लेक्चर है, आप उसको यूज करिए डेफिनेटली इस चैप्टर के लिए, और उसके साथ में बुक ओपन रखिए बेटा, तो it will not take more than two hours in my opinion. आइए बच्चों, ये आपका हो गया फिफ्थ ऑफ दिसंबर को मॉर्निंग में जब आप उठे हैं, फर्स्ट लोड जब आपने तैयार किया है, तो ये फाइव आवर फोर्टी मिनट्स, लगभग छह घंटे का टाइम है ये। ये तीनों चैप्टर बड़े चैप्टर है और तीनों चैप्टर बड़े अच्छे चैप्टर है। आरसीएम और ईसीओ बहुत बड़ा चैप्टर नहीं, पर यस बीच में मैंने इंसर्ट किया सो दैट एक छोटा चैप्टर होगा तो थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ा, बढ़ा, बढ़ेगा आपका दो बड़े चैप्टर के बीच में। आइए देन चैप्टर नंबर टेन, जैसे ही ये तीन चैप्टर आपके हो जाए पांच मिनट का आप रेस्ट करिएगा। Then registration, TDS and TCS, it will take around one hour twenty minutes. Then payment of tax आपको कवर करना है, चैप्टर नंबर इलेवन। चैप्टर नंबर फोर्टीन पे आना है फिर आपको रिफंड्स अंडर gst, ध्यान रखिएगा बड़ा बेटा, इसका भी क्वेश्चन एग्जाम्स में नॉर्मली आ रहा है कई टाइम से, और क्वेश्चन आने के चांस इसमें भी है, सर्कुलर्स भी आए हुए हैं इसके, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी दिया है मैंने आपको क्वेश्चन में, वो भी देखिएगा आप। ओके, आपने मार्क किए होंगे बड़े क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो जरूर देखिएगा। तो ये लगभग one hour ten minute including question भी। ओके, आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी होनी चाहिए आरटीपी आपके क्वेश्चनर में से, जो आरटीपी के क्वेश्चन वगैरह दिए, जो अदर क्वेश्चन दिए मैंने उसमें। देन चैप्टर नंबर एटीन आपको लेना उसके बाद में inspection, search, seizure and very important point e-way bill. It will take around one hour ten minute, क्योंकि e-way bill is a big topic, ये टॉपिक में आपको टाइम लगेगा, इसलिए मैंने वन आवर टेन मिनट लिखा है, हो सकता है आपको कम टाइम भी लगे इसके अंदर। देन डिमांड एंड रिकवरी बेटा section number seventy three seventy four, clear, very important section, very important section.
शोकॉज नोटिस कब इशू करना है, कितने टाइम लिमिट के अंदर अंदर शोकॉज नोटिस इशू कर सकता है डिपार्टमेंट, डिमांड ऑर्डर कितने टाइम में इशू कर सकता है, and all these provisions. Then अच्छा, पेनल्टीज वगैरह ध्यान रखिएगा, किसमें, डिमांड के केस में सेक्शन नंबर 73 में पेनल्टी कितना है, 74 में पेनल्टी कितना है। शोकॉज से पहले अगर आपने पे कर दिया टैक्स वगैरह तो पेनल्टी कम हो जाएगी, वो सब जो दे रखा है जरूर देखना, वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। देन अपील्स एंड रिवीजन बड़ा इंपॉर्टेंट। बच्चों आपको याद होगा मैंने पूरा चार्ट बना के आपको समझाया है कि अपील्स कैसे होती है, उसका पूरा फ्लो आपको समझाया, पूरा चैप्टर उस चार्ट के अंदर कवर हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसका रिवीजन लेक्चर जरूर, जरूर देखिएगा। मैंने समरी बुक में भी चार्ट दिया है उसका सब पूरा क्लियर, तो वो इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट उस चार्ट में कवर हो जाते हैं। Revision lecture will help you out. इस चैप्टर का भी बहुत अच्छे से आप रिवीजन करिएगा। Okay, it will take around 45 minutes. बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर ये है, यहाँ मेरे कवर हो गए हैं। ये सारे वो चैप्टर है जो बड़े इंपॉर्टेंट है gst के, जिनके क्वेश्चन बनने के पूरे चांस होते हैं। ये हो गया अगेन 5 आवर 20 मिनट्स का। तो बच्चों पांच दिसंबर, 5 दिसंबर 2020 नेक्स्ट डे दिन में 2 बजे एग्जाम है आपका। और बच्चों 5 दिसंबर को 2 स्लॉट हो गए, एक मॉर्निंग जब आप उठे तब लगभग 5 आवर 20 मिनट्स निकल गए आपके सुबह के। मान लो मॉर्निंग अगर आप 6 ओ क्लॉक भी उठते हो तो लगभग 12 बजे तक वो कंप्लीट होगा। देन अगर आप ये लेते हो नेक्स्ट चैप्टर नंबर 10 और ये जो मैंने लिस्ट दी है चैप्टर नंबर 10, 11, 14, 18, 19 और 22, तो लगभग शाम हो गई है साहब। अब शाम को लगभग 6 बज चुके हैं, क्लियर। अब गाड़ी दौड़ानी है। <laughs> आइए कस्टम्स पर चलते हैं हम, क्लियर। अच्छा, इसके बाद जो gst के रिमेनिंग चैप्टर है वो ये 4-5 चैप्टर पढ़ने के बाद हम देखेंगे। देन कस्टम सबसे पहले पढ़िएगा वैल्यूएशन ऑफ गुड्स, ये 5 मार्क का कंपलसरी, 5 मार्क का ऑन, 4 मार्क का ऑन एन एवरेज, सॉरी 5 मार्क का ऑन एन एवरेज का क्वेश्चन आता ही आता है, इसलिए ये सबसे पहले उठाइएगा। और बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा चैप्टर है और बहुत ईजी भी लगता है आप लोगों को, कंफर्टेबली आराम से कवर हो जाएगा 1 आवर 10 मिनट में, क्लियर, इंक्लूडिंग कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। ओके, प्रैक्टिस मतलब आपको देखना है जो आपने क्वेश्चंस मार्क किया सेलेक्टेड वो देखना है आपको। Then general provisions under customs act, सरकार चैप्टर नंबर 26, 45 मिनट्स ये लेगा क्योंकि बड़ा अच्छा चैप्टर है, इसमें से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है ऑन एन एवरेज, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है अगेन कस्टम का ये वाला। Then definitions and types of duties, sir safeguard duty and जितनी भी एडिशनल ड्यूटीज ऑफ कस्टम्स होती है वो सब जो चैप्टर नंबर 25 में कवर है, इंडिया का डेफिनेशन, ये it will take around 30 minutes. Then duty drawback, बच्चों बहुत सारे फ्रेंड्स मेरे से बोलते हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स जो मैंने सुना है, जो मेरे को मैसेज वगैरह आते हैं, उसके अकॉर्डिंग जो मैंने मार्केट में देखा है ड्रॉबैक को बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं। नहीं बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये और बहुत टेक्निकल, बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत ईजी है, हमने लॉजिकली हर चीज को पढ़ा, इसके आराम से कवर होगा आपके। ये 31 मिनट का रिवीजन लेक्चर दिया, इसमें सब कुछ कवर किया है। अच्छा, ड्रॉबैक के जो प्रोसीजरल पार्ट के रूल्स है।
Time limit to file, drawback वगैरह ये सब कुछ, ये बहुत ज़्यादा टफ नहीं होते, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं होते एग्जाम्स के लिए। अगर आपके पास time in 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 case अगर बहुत कम लग रहा है आपको, थोड़ा लेट चल रहे हो आप, तो वो प्रोसीजरल पार्ट को छोड़ सकते हो, बाकी आपको जो टेक्निकल पार्ट है ड्रॉबैक का वो जरूर रिवाइज करना है। Then baggage, postal articles and stores, बहुत अच्छा चैप्टर, इसका ध्यान रखिएगा। बैगेज चैप्टर में से, बैगेज टॉपिक में से एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन नॉर्मली बन रहा है पिछले कुछ टाइम से, सो बी कोशिश और उसके जो क्वेश्चन मैंने आपको दे रखे हैं बुक में वो जरूर देखिएगा। Baggage will not take more than thirty minutes for you, आराम से होगा, बहुत इजी चैप्टर है सर ये। आइए देन ये हो गई, अब लगभग थ्री आवर फोर्टी मिनट निकल गए, लगभग साहब रात में, रात तक पहुंच गए, जब लगता है डर कि सर नेक्स्ट डे एग्जाम है। पर हाँ, जिसने यहां तक कवर कर लिया बेटा, जिन्होंने ये टाइम ड्यूरेशन को ध्यान में रखते हुए ये सब चैप्टर कवर कर लिए, majority of the part cover कर लिया। पर बेटा majority of the portion cover किया है, पूरा पोर्शन कवर नहीं हुआ है बच्चों। गेम चेंजिंग चैप्टर्स आ रहे हैं ये, ये वो चैप्टर्स है जो असेसमेंट प्रोसीजर्स वाले हैं, टैक्स इनवॉइस हो गया, रिटर्न फाइलिंग हो गया, assessment, audit, accounts records, liability to pay tax, penalties, offences, advance ruling, returns under GST, miscellaneous chapter. Miscellaneous में केवल वो तीन चार सेक्शन जो मैंने इंपॉर्टेंट आपको मार्क करवाए थे, जैसे how to serve the notice, anti profiteering measures वाला सेक्शन। ओके बेटा, ये दो तीन सेक्शन जो मैंने आपको मार्क कराए थे वो जरूर देख लीजिएगा, वो इंपॉर्टेंट है। Okay, then classification of goods जो कस्टम में मैंने दे रखा टॉपिक, इंपोर्टेशन एक्सपोर्टेशन जो प्रोसीजर पार्ट है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का, then exemption refund, audit and verification custom का last chapter, and then last में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी माहौल सरकार। ये सब चैप्टर्स फ्रेंड्स, ये सब चैप्टर्स बहुत सारे स्टूडेंट्स कवर नहीं कर पाते हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आपका टारगेट 80 मार्क्स है, 80 नंबर अगर आपको लाने हैं, ये चैप्टर्स आपको देखना ही देखना। पर वी वेरी वेल अंडरस्टैंड कि टाइम कंस्ट्रेंट होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, जो रिवीजन लेक्चर मैंने आपको यूट्यूब पे अपलोड किया है, ध्यान रखिएगा टाइम अगर आपके पास कम है तो रिवीजन लेक्चर मैंने हर एक चैप्टर का, हर टॉपिक का, हर सेक्शन मैंने उसमें कवर किया है, अच्छे से कवर किया, उसको आप देखिए, क्लियर, उसको अच्छे से देखिए, साथ में बुक रखिए आप, और जितना, और वो तो सर जब एग्जाम आपके पास में था तो फुल कंसंट्रेशन, उस टाइम तो पढ़ाई की स्पीड ऐसी होती कि रॉकेट चल रहा है, रॉकेट उड़ा रहे हैं हम, तो सर उस टाइम पे ये चैप्टर्स फटाफट कवर होंगे आपके, देखना, पर छोड़ना नहीं, क्लियर, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। बच्चों ये पूरे चैप्टर्स आपको सारे कवर करने हैं, don't leave any chapter, very important, okay, these are very important topics. Okay friends, ये सारे चैप्टर्स का आप रिवीजन लेक्चर का यूज कर सकते हो। रिवीजन लेक्चर अगर आपने देख लिया इनका ढंग से, अच्छे से कंसंट्रेशन के साथ, along with the book in your hand, तो डेफिनेटली सारे चैप्टर्स कवर हो जाएंगे, अच्छे से कवर होंगे और you will be confident. Plus उसके बाद भी आपको टाइम बचने वाला है। इस टाइम कैलकुलेशन के हिसाब से आपको लास्ट के थ्री आवर्स रखने अपने पास। ध्यान रखिए बेटा, लास्ट टू अटेम्प्ट्स की आरटीपी एंड MTP आपको देखना है। लास्ट दो अटेम्प्ट मतलब नवंबर 2020 आपके एग्जाम्स है, उसके लिए जो आरटीपी आईसीएआई ने इशू किया वो तो आपको देखना ही देखना है, प्लस मई 20 के लिए जो आरटीपी इशू किया था, नो डाउट एग्जाम्स नहीं हो पाए थे, पर मई 20 का जो आरटीपी इशू किया था आईसीएआई ने वो भी आपको देखना है, क्योंकि ये एक्सपीरियंस है, मैंने कई बार देखा है, एज इट इज क्वेश्चन उठ के आ जाता है, सेम क्वेश्चन कई बार हुआ ऐसा indirect tax में स्पेशली, और उससे आप बहुत अपने आप को कंफर्ट जोन में पाएंगे। प्लस साथ में दोनों अटेम्प्ट की एमटीपीज। अच्छा, मॉक टेस्ट पेपर्स अगर आप देखेंगे तो उसमें टाइम बहुत कम लगने वाला है, क्योंकि मॉक टेस्ट पेपर्स में मेजरली पास्ट एग्जाम के जो क्वेश्चन है या पास्ट आरटीपी के जो क्वेश्चन है जो ऑलरेडी अपनी बुक में कवर है वो ही उन्होंने कॉपी करके पेस्ट किए हुए मैक्सिमम मैक्सिमम जगह पे एमटीपीज में। तो आरटीपी और MTP लास्ट दो अटेम्प्ट की आपको देखनी है, हंड्रेड परसेंट देखनी है। अच्छा, इनका डिटेल्ड सॉल्यूशन मैंने यूट्यूब पे डाला है, पर मैं अभी आपको रेफर नहीं करूंगा कि वो लेक्चर अब देखिए आप, क्योंकि डिटेल्ड में डिस्कशन है उसका, वो आप लेक्चर ऑलरेडी देख चुके हो। आप आरटीपी एमटीपीज को फटाफट निकालिएगा और उसके सॉल्यूशन जरूर देखिएगा, क्योंकि उसके डायरेक्ट क्वेश्चन भी बनते हैं एग्जाम्स के अंदर। Clear? It will take around three hours मेरी कैलकुलेशन आपसे, और टोटल हो गया है जो सब टोटल हमने कर लिया सारे ये वन एंड हाफ डे में जो आपने पढ़ा है ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सिक्स मिनट, ये मैंने इफेक्टिवली निकाला कि इतना आपका कैलकुलेशन लगेगा। पर हाँ, इसमें भी जैसा मैंने आपको बताया, भगवान ने एक चीज हमको कॉमन दी, बराबर दी है सबको, वो है वक्त। आप इस वन एंड हाफ डे में थोड़ा और टाइम कितना निकाल सकते हो पढ़ाई के लिए, अगर आपने दो तीन घंटे और एक्स्ट्रा निकाल दिए तो अगर आप कहीं कुछ लैक कर रहे हो, कहीं आपको टाइम एक्स्ट्रा लग गया, तो वहाँ टाइम गैप आपका कवर हो जाएगा। तो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सिक्स मिनट जो मैंने लिखा है, इसके अलावा भी आपको दो तीन घंटे का वक्त मिलना चाहिए मेरे हिसाब से। जो वो मार्जिन होगा जो मैंने टाइम लिमिट लिखी है आपके लिए हर चैप्टर के लिए, उसमें हो सकता है आपको थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लग गया, किसी चैप्टर में कम लग गया, तो वो मार्जिन वहां एडजस्ट कर लेगा। पर मोटा मोटी तौर पर ये है मेरा एनालिसिस कि जिसके अकॉर्डिंग आपका पूरा सिलेबस कवर होगा बेटा, प्लस सारे टॉपिक्स भी कवर हो जाएंगे, हर एक सेक्शन को आप ढंग से पढ़ भी लेंगे बेटा, and effective revision is more important than fast revision. Okay, मैं चाहता हूं आपका फास्ट भी रिवीजन हो प्लस इफेक्टिवली कवर हो जाए हर एक पॉइंट। तो आप रिवीजन लेक्चर जो मैंने हर चैप्टर का हर चैप्टर का यूट्यूब पे जो रिवीजन लेक्चर आपने देखा हुआ है ऑलरेडी, उसको आप यूज करिए, बहुत हेल्प मिलेगी। एंड हाँ, एट द एंड मैं आपको यही कहना चाहूंगा, all the very best, put your hundred percent energy, क्योंकि आपको पता है जो हिम्मत दिखा के आपने एग्जाम दिया है या जो आपने you know guts show की है, देखना आपके रिजल्ट्स उससे भी बेहतर आएंगे दोस्तों, क्योंकि भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं। क्योंकि हाँ, डिफिकल्ट टाइम है, अनफेवरेबल सिचुएशंस है, पर आप ये ध्यान रखिए, जिंदगी में कुदरत जितना टफ एग्जाम लेती है उतनी ही धमाकेदार सफलता हमको मिलती है। कुदरत को बोलो आप, जब भी आपको अपने आप में थकान महसूस होती है, थोड़ा सा डीमोटिवेशन आपको लगता है, बोलो कुदरत को जितना आपको परीक्षा लेनी ले ले, जितना टफ लेना एग्जाम ले ले, मैं फाइट करूंगा। और हाँ, जितना टफ आपका एग्जाम होगा उतना ही धमाकेदार आपकी सक्सेस होगी, आपकी सफलता की कहानी लोग सुनाएंगे। ये ध्यान रखना, सचिन तेंदुलकर भी आज जो ब्रांड नेम बन गया सचिन तेंदुलकर, उसने भी बहुत मेहनत करी है। क्लियर? एक दिन आपका भी नाम होगा। बस इस वक्त को आप संभाल लीजिए, मेहनत कर लीजिए, मजा आ जाएगा। और हाँ, ध्यान रखिए, ये जो कड़ा इम्तिहान होता है ये शोहरत देने से पहले वाला इम्तिहान होता है। जितना टफ एग्जाम होगा उतनी ही भारी आपकी शोहरत होगी। और एट दी एंड मैं आपसे यही कहना चाहूंगा, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। बच्चों, all the very best, thank you for watching this video, love you all, take care, अच्छे से पढ़िए and stay blessed, stay safe, stay happy. Love you all, take care, thank you so much, bye.